मुख्यमंतरी भुपेश बगेल ने एक मई को मजदूर दिवस के मौके मौके पर बोरे बासी खाने की अपील की है बोरे बासी क्या है ये भी आपको बता देते हैं जो एक रात का बासी चावल है उसमें नमक और कुछ स्वाधिश्टे चीजें मिला कर जो बहुत सामान्ने हो स्वाश्टिक और बड़ी रुचिकर होती है इसके लिए उन्होंना अपील किया है मुख्यमंतरी की इस अपील से एक बार फिर प्रदेश में सियासत भी हो गई क्योंकि राजनेता कुछ कहता है तो विपक्ष तुरंत पकड़ने कोशिश करता है क्या कुछ है मामला देखि अपील ने बोरेवासी खाने की अपील की है पिछली बार तो सीम की अपील के बाद बोरेवासी खाने का नया ट्रेंड सामने आया था इस बार भी उन्होंने वीडियो संदेश चारी किया है बोरेवासी के फायदे भी गिनाये हैं सीम तो इसे छक्तिश गड़ की संस्कृती और शमिकों के सम्मान से भी जोडते हैं बोरेबासी चतिसगण का खान पान है लेकिन इस पर भी सियासत थम नहीं रही सियम के इस वीडियो संदेश के बाद सियासत भी गर्माने लगी है सियम भूपेश बगेल के वीडियो संदेश पर पूर्वनेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने तंच कसा है कांगरेस इसे इवेंट के रुप में बना रही है और जित्ते के बोरेबासी ने खाते उससे ज़्यादा का विग्यापन और उसकी पब्लिसिटी करना चाहते हैं कुल्म लाकर के कांगरेस के सरकार या भूपेश बगेल जी यह दिखाना चाहते हैं कि हम 36 गड़ के जो परंपरा है और यहाँ के जो पुरानी हमारी चलिया रहे है रितिरिवाज है उसको मनाते हैं लेकिन मैं सोचता हूँ सायद भूपेश बगेल जी या मैं हम जन्म नहीं लिये थे तब से परंपरा 36 गड़ के रही है तो केवल इवेंट्स के रूप में बनाने से पिछले बार देखे थे उनका अधिकारी चमच में खा रहे थे साल में एक बार चमच में खा करके बोरेबासी खा करके क्या दिखाना चाहते हैं तो ये पब्ली सिटी से कुछ होना नहीं है 36 गड़ में बोरेबासी को मजदूर हो या किसान बच्चे हो या बुढ़े सभी चाओ से खाते हैं वहीं भूपिश सरकार की पहल के बाद इसे शहरी छेत्रों में भी पसंद किया जाने लगा है यही वज़ा है कि 36 गड़ी वेंजनों के साथ बोरेबासी खाने की तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर नजर आती हैं अब भले ही इसे लेकर सियासत होती रहे लेकिन आम 36 गड़िया कहने से कभी नहीं चुकता बटकी मा बासी चुटकी मा नून मैं गावत हों ददरिया ते कान देक सून पुलेश्वर पांडे बंसल न्यूज रायपुर